हो ये रातें ये मौसम नदी का किनारा ये चंचल हवा, ये रातें ये मौसम नदी का किनारा ये चंचल हवा, कहाँ दो दिलों ने के मिलकर कभी हम न होंगे जुदा, ये रातें ये मौसम नदी का किनारा ये चंचल हवा, ये क्या बात है आज की चांदनी में कि हम खो गए आज की रागनी में, ये बाहों में बाहें ये महकी निगाहें, लो आने लगा जिंदगी का मजा, ये रातें ये मौसम नदी का किनारा ये चंचल हवा।
ताली तो बजा दी।
समस्तीपुर जिले का एक amarjeet jaikar जो सिंगर है, रातों रात स्टार बन गए और अब जो है इन्हें कई जगहों से Offer मिल रही है। यहाँ तक कि इन्हें सोनू सूद के फिल्मों में गाने का भी एक मौका मिल गया है और अब जो है इनके चेहरे पे जो है लाली नज़र आ रही है, बड़े खुश नज़र आ रहे हो। दोस्त, बताना चाहेंगे कि क्या ये जो सफ़र था आपका, आपने सोशल, सोशल मीडिया पे वीडियो डाला और वीडियो डालने के बाद आपका जो वीडियो इतना वायरल हुआ कि यहाँ तक कि कई एक्टरों ने इसे ट्वीट कर दिया और अब आपको Offer मिल रहा है, क्या बताना चाहेंगे?
सर सबसे पहले तो मैं बहुत खुश हूँ कि सोनू सूद सर ने आ, पोस्ट किया अपने ट्विटर पे, वो ट्वीट किया। नीतू चंद्रा मैम जी को मैं बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा कि और कि उन्होंने ही पहले मुझे फ़ोन किया कि Amarjeet तुम अच्छा गा रहे हो, मैं तुम्हें मुंबई बुलाऊंगी, मेरा बहुत सारा मूवी है उसमें तुमको मैं ज़रूर गवाऊंगी। फिर सोनू निगम सर ने मेरा पोस्ट को ट्वीट किया तो मुझे बहुत अच्छा लगा। और सोनू सूद सर का तो मैं क्या बोलूँ, वो तो सबके लिए भगवान है, हमारे लिए भी, हमारा मतलब उनका हाथ मेरे सर पे है तो समझ सकते हैं कितना बड़ी बात है।
तो कौन से फिल्मों में आपको गाने का मौका मिला है?
आ, फतेह मूवी अभी उनका आ रहा है, अभी जस्ट उनका शूट भी हो रहा है, शूट से फ्री हुए हैं तो बोले हैं सत्ताईस अट्ठाईस को वो बम्बई, मुंबई रहेंगे, तो बोले हैं कि सत्ताईस या अट्ठाईस को Amarjeet को भेज दो, आ, मैं वहाँ पे कुछ करता हूँ म्यूज़िक।
तो ये कहाँ से आपने सफ़र इसका स्टार्ट किया? क्योंकि बताया जाता है कि आप यही वो जगह है, मैं आपको बता दूं कि यहीं से इन्होंने एक गाना गाया था, दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, और इसी जगह से इनका ये वीडियो वायरल हुआ था, जो कि आज जो है कि इतना आगे बढ़ गया है और अब जो है कि हर तरफ जो है इनका जो चर्चाएं हो रही है, लोगों के अंदर इनकी बातें हो रही है और लगातार जो है कि अब गांव के अंदर भी लोग जो है इकट्ठे हो रहे हैं और इनसे मिलने को पहुंच रहे हैं। लगातार यहाँ मीडिया का भी जमावड़ा है और हम भी यहाँ आ चुके हैं, क्योंकि यही वो जगह है जहाँ से बच्चों के साथ तूत बरस कर, बरस करते हुए इन्होंने यहाँ से वीडियो डाला था और आज जो है कि कहाँ से कहाँ पहुंचने वाले हैं, तो क्या बताना चाहिए यहाँ से आपने कौन सा गाना गाया था?
आ, मैंने यहाँ से दिल दिया। मैं आपको सच्चाई बताऊँ कि मैंने सोचा भी नहीं था कि मुझे ये गाना है, ठीक है। बच्चा लोग इधर खेल रहा था, मैं आया था इधर ही ऐसे ही टॉयलेट वायलेट करने, ब्रश करते करते, फिर सोचा कि चल वीडियो बना लेते हैं, तो उधर वो दोनों बच्चा टॉयलेट करने लगा, ठीक है। तो हम उसको देखे भी नहीं, तो फिर हम ऐसे कैमरा निकाले और गाना गाने, तो जब बाद में रिकॉर्ड करके हम देखे तो अच्छा अच्छा ये दोनों टॉयलेट कर रहा है। फिर हम लिख दिए कि मस्ती मस्ती में मुझे नहीं पता था कि ये दोनों टॉयलेट कर रहा है, तो वो वीडियो हो गया फेसबुक पे वायरल। उसके बाद ट्विटर पे अपलोड कर दिया किन्हीं ने, छपरा जिला वाले भैया ने। फिर उसके बाद सोनू सूद सर ने, नीतू चंद्रा मैम ने, सोनू निगम सर ने, और बहुत सारे न्यूज़ एंकर हैं, एक सर है, मैं उनका नाम भूल रहा हूँ, उन्होंने किया, तो बहुत खुशी मिली सर।
तो क्या आपने गाया था, कौन सा गाना गाया था, वो गाना गा के दर्शकों को बताएंगे?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, रुख ज़िंदगी ने मोड़ लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा, आता नहीं यकीन क्या से क्या हो गया, किस तरह मैं तुमसे बेवफा हो गया, इंसाफ कर दो मुझे माफ़ कर दो, इतना ही कर दो करम, हो दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम।
कहीं दर्द तो नहीं है दिल टूटने का?
नहीं नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है। एक कलाकार को इमोशन अंदर में रहना बहुत ज़रूरी है, हर टाइप का, तो वो चीज़ है।
कहीं एक ही गाना तो आप नहीं गाते, क्या और भी गाना आप गाते हैं?
जी जी, और और भी गाते हैं।
बताइए, दर्शकों को सुनाइए, तब तो समझ में आएगा।
हम्म, क्या उस गली में कभी तेरा जाना हुआ, जहाँ से ज़माने को गुज़रे ज़माना हुआ, मेरा समय तो वहीं पे है ठहरा हुआ, बताऊं तुम्हें क्या मेरे साथ क्या क्या हुआ, हम्म, खामोशियाँ आवाज़ है, कभी सुनने तो आओ ज़रा, बेकरार है बात करने को, कहने दो इनको ज़रा, खामोशियाँ तेरी मेरी खामोशियाँ।
क्या बात है, वाह वाह! आपकी आवाज़ों में जो जादू है, कहीं ना कहीं इसी का असर है कि आज आपको इतने बड़े बड़े एक्टर ने एक मौका दिया है, तो उन्हें क्या कहना चाहेंगे?
मैं सबसे पहले अगर उनसे मैं मिलता हूँ तो चरण स्पर्श करना चाहूँगा। चरण स्पर्श से भी अगर ज़्यादा अगर ऊपर का कुछ चीज़ हो तो मेरे पास तो शब्द नहीं है, तो मैं वो, वो भी कर सकता हूँ।
तो इससे पहले हमने सुना है कि आप डांस वगैरह करते थे, तो अचानक सॉन्ग में कैसे आ गए गाने के में?
क्या था कि बचपन से जब मैं एक स्कूल में पढ़ता था तो हमारे एक टीचर थे, वो बोले थे कि पता है बचपन में अगर किसी को अगर पता चल जाए कि तुम इस चीज़ के लिए परफेक्ट हो तो तुम कर सकते हो वो चीज़। तो वो चीज़ मेरे माइंड में था, या उन्होंने बोला था कि तुम एक्सप्लोर करो सब चीज़ को। मैंने बोला ठीक है सर। मैंने डांसिंग भी सीखा, जूडो कराटा भी सीखा, अभी तो सब भूल गया मैं, सब कुछ भूल गया। फिर मैंने म्यूज़िक सीखना, मेरा ये दोस्त है, इधर आओ अभिनंदन, इधर ये मेरा दोस्त है, ये मेरे साथ ही डांस करता था। एक राहुल था, मनीष था, ये सब मेरा ग्रुप का डांसर था, ठीक है। तो हम लोग सब साथ में सीखते थे, सब साथ में करते थे। फिर मैं डांस छोड़ दिया, फिर जूडो कराटा सीखा, सीखते थे ना हम लोग तूफान सर से, फिर वो भी छोड़ दिया। फिर म्यूज़िक में मेरा रुझान आ गया। हमारे गाँव में एक छोटा सा फंक्शन हो रहा था, तो उसमें मैं बीच में हाफ पैंट पहन के देख रहा था, तो देखा कि भाई मैं भी गाता हूँ स्कूल वगैरह में, मैं भी स्टेज पे गाने की कोशिश करूँगा। हेजिटेशन बहुत था उस टाइम। तो फिर मेरे एक मोती भैया है, कांस्टेबल अभी बिहार पुलिस में, तो वो बोले कि चल तुमको हम ले चलते हैं एक जगह। बोले कहाँ? तो उमा शंकर सर के यहाँ प्रोग्राम हो रहा था, तो बोले कि चल तू वहाँ पार्टिसिपेट कर। तो हमने पार्टिसिपेट किया, तो वहाँ पे आठ बजे रात में हमको पता चलता है कि तुम विनर हो गए। तो विनर का मतलब मुझे पता ही नहीं था कि मैं विनर, मतलब मैं बच्चा था ना, तो पता नहीं। तो मैंने बोला क्या पैसा वैसा मिलता ही क्या हमारा? तो बोला ना ना पैसा नहीं मिलता, तोरा मिल तो कप बड़का।
हाँ,
हम बोले ए पैसा मंगवा ना दो, तो एक सौ रुपया हमको मिला था, ठीक है। तो फिर वो कप जीत के आया, तब हमको लगा कि अच्छा अच्छा सिंगिंग लाइन में भी कुछ हो सकता है। तो मुझे पहले ये पता था कि एक्टर जो होते हैं ना टीवी पे स्क्रीन पे देखते हैं वो गाते हैं। तो मैंने सोचा कि छोड़ ये सबसे कुछ नहीं होना, जो एक्टर होता है तो एक्टर हमको बनना पड़ेगा तभी हम गाना गा पाएंगे। तो फिर मैंने छोड़ दिया था। फिर बीच में पता चला कि नहीं नहीं नहीं, हमारे भैया विकी हमारे गुरुदेव हैं, फर्स्ट गुरुदेव, तो उनसे पता चला कि नहीं नहीं एक सिंगर भी होता है। तो फिर मैंने कंटिन्यू रियाज स्टार्ट कर दिया।
तो आप युवाओं को क्या बताना चाहेंगे जिस तरह से आप आगे बढ़ रहे हैं, तो अपने जो बिहार के युवा हैं और और भी युवा हैं, उनको क्या बताना चाहेंगे?
मैं उनको यही बोलूँगा कि मेहनत कीजिए, अपने मेहनत से प्यार कीजिए, और जो आपकी जिस चीज़ में आप बढ़ना चाहते हैं उस चीज़ से अगर आप प्यार कीजिए ना तो आपको वही चीज़ ले जाएगा। इंसान आपको कोई नहीं ले सकता, लेकिन जिस चीज़ को आप कद्र करते हैं अगर उस चीज़ पे आप काम करेंगे ना तो डेफिनेटली कि आपको वो वर्क आपको आगे ले जाएगा।
क्या नाम हुआ आपका पूरा, आप अपना पता बताएं।
आ, मैं ऐसे नाई समाज से आता हूँ, Amarjeet jaikar हुआ मेरा नाम, पापा का नाम है रोहित कुमार ठाकुर, दादा का श्री नरेशी ठाकुर, समस्तीपुर डिस्ट्रिक्ट शाहपुर पटोरी भुआ गाँव का हूँ निवासी।
बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे हमसे बात किया, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। कहीं ना कहीं यही वो चेहरा है हमारे बिहार के, और जहां एक बार फिर इन्हें जो है कि दिल Bollywood के अंदर गाने का मौका मिला है, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इन कितनी बड़ी खुशी मिल रही होगी। और ख़ास करके हमारे समस्तीपुर के इस नौजवान को जो मौका मिला है बिहार के Bollywood के अंदर गाने के ले, लेकर, सोनू सूद ने इस मामले को लेकर गाने की बात कही है। और अब जो है कि लगातार जो है कि चर्चा बनी हुई है, रातों रात जो स्टार बने amarjeet jaikar, और अब जो है कि उन्हें कई Offer भी मिल रहा है। kashish news के लिए समस्तीपुर से कैसर खान।